आज तीसरी बार नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। तीसरी बार देश में एनडीए की सरकार बन रही है। आपको बता दें कि ऐसे में सहयोगी दलों के भी कई मंत्री बन रहे हैं। टीडीपी से राम मोहन नायडू का नाम है। पेम्मासानी को मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है। तो इसके अलावा कुछ और भी नाम है। आपको बता दें कि अनुप्रिया पटेल और जयंत चौधरी को भी मंत्री बनाया जाएगा। तो वहीं जीतन राम मांझी भी मंत्री बनेंगे। तो देखिए, शपथ को लेकर तैयारियां जोर शोर से चल रही है और जैसा कि चर्चा भी चल रही थी कि जब नरेंद्र मोदी पीएम पद की शपथ लेंगे तो ऐसे में मंत्री भी होंगे जो मंत्री पद की शपथ लेते हुए नजर आएंगे। तो इंतजार किया जा रहा था कि आखिर मंत्रिमंडल में कौन-कौन से वो नाम होंगे और अब जो है मंत्रिमंडल में जो शामिल होने वाले हैं उनको फोन आना भी शुरू हो गए हैं। तो आपको बता दें एक बार फिर से कि कौन-कौन से वो नाम है जो अभी तक सामने आ चुके हैं। जीतन राम मांझी की बात की जाए तो ये मंत्री बनेंगे। इसके अलावा बताया जा रहा है कि जयंत चौधरी को भी मंत्री बनाया जाएगा। इस लिस्ट में कुछ और भी नाम है जैसे कि अनुप्रिया पटेल और इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है मोहन नायडू और पेम्मासानी को भी मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा। तो देखिए, बीजेपी के अलावा जो एनडीए के और भी सहयोगी दल है वहां से भी मंत्री पद की शपथ लेंगे जो जीत कर आए हैं। तो एक बार फिर से बता दें, मध्य प्रदेश की खास तौर पर बात की जाए तो जिन नामों को लेकर चर्चा चल रही है उसमें शिवराज सिंह चौहान जो कि मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। इसके अलावा ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात की जाए तो दो नामों को लेकर यही चर्चा है कि दोनों का मंत्री बनना तय है। और चलिए इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के साथ हमारे सहयोगी अमृतांशी हमारे साथ जुड़ गई है, सीधा उनका रुख करेंगे। अमृतांशी, देखिए शपथ का तो इंतजार किया जा रहा है, मंत्रिमंडल में कौन-कौन से नाम होंगे इसको लेकर अभी तक चर्चा थी। शिवराज सिंह चौहान, ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात की जाए तो क्या इनको फोन कॉल्स आ चुके हैं?
बिल्कुल, देखिए सूत्रों की जानकारी के मुताबिक दोनों ही कद्दावर नेता मध्य प्रदेश से, जो कि सबसे सीनियर और वरिष्ठ नेता हैं, चाहे वो शिवराज सिंह चौहान हो जो कि मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा लंबे समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री रहे हैं, या फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया हो जिनका मध्य प्रदेश में दोबारा से सरकार बनाने में एक बड़ा योगदान रहा था। कहीं ना कहीं ये दोनों ही जो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि नेता हैं, इनको मंत्री बनने के लिए कॉल्स जा चुके हैं। महत्वपूर्ण बात यह है क्योंकि मध्य प्रदेश में इस बार उनतीस की उनतीस सीटें बीजेपी जीती है, तो मध्य प्रदेश का कद अब बढ़ेगा। मध्य प्रदेश से ज्यादा मंत्री हो सकते हैं। संभवतः माना जा रहा है कि चार नाम मध्य प्रदेश से जा सकते हैं, जिसमें से ज्योतिरादित्य सिंधिया और शिवराज सिंह चौहान को सूत्रों के मुताबिक कॉल्स जा चुकी हैं। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो ज्योतिरादित्य सिंधिया और शिवराज सिंह चौहान मंत्रिमंडल की शपथ आज जो है वो ले सकते हैं संभवतः।
ये भी माना जा रहा है कि करीबन सुबह साढ़े ग्यारह बजे के करीब जो, जो pm modi हैं वो मुलाकात कर सकते हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, शिवराज सिंह चौहान और तमाम जो नाम जो संभवतः आज मंत्रिमंडल की शपथ ले सकते हैं उन सभी से मुलाकात कर सकते हैं। लेकिन ये तय माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश से दो कद्दावर नेताओं को यहाँ पर मंत्री बनाया जा रहा है, लेकिन बाकी के जो बचे हुए नाम हैं अगर और मंत्रिमंडल में जगह दी जाती है मध्य प्रदेश की ओर से, तो हो सकता है कि जो आने वाले नाम हो इन दो के अलावा वो चौंकाने वाले नाम हो सकते हैं, वो नए चेहरे हो सकते हैं।
हम्म।
अभी तक क्योंकि जानकारी के मुताबिक इन दो ही नेताओं को कॉल गया है, तो संभवतः कि दो ही नेता अगर आज शपथ लेते हैं तो मंत्रिमंडल में इनको शपथ दिलवाई जाएगी। हालांकि विभागों का बंटवारा तो खैर बाद में ही होगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश का जो कद बढ़ेगा उसमें इन दो नेताओं का भी योगदान रहने वाला है। जी
और बिल्कुल अमृतांशी, जैसा कि आप जिक्र कर रही थी, मैं उसी सवाल पे आना भी चाह रही थी कि आपने कहा कि चौंकाने वाले फैसले बीजेपी करती है, हमने देखा है। तो ये दो नामों पर तो चर्चा चल रही है कि जिनका लगभग मंत्री बनना तय बताया जा रहा है, लेकिन नए चेहरों की बात की जाए या फिर किसी महिला की बात की जाए तो क्या ऐसे लोग भी मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं?
बिल्कुल, देखिए कोई जो है हम कह सकते हैं कि ये पूरी तरह से उम्मीद बीजेपी से की जा सकती है, क्योंकि बीजेपी हमेशा चौंकाने वाले नाम देने में माहिर रही है। खासतौर पर इसका उदाहरण है जो तीन राज्यों के मुख्यमंत्री हमने देखे, खासतौर से राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में ही हमने जो उम्मीद नहीं की थी उसके उलट पूरा कुछ हुआ है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं देखिए हो सकता है कि मध्य प्रदेश में ऐसे जो है वो नाम निकलकर सामने आए जो कि जो मंत्रिमंडल है उसको जातिगत संतुलन के साथ साथ और भी कई महत्वपूर्ण चीजों को ध्यान में रखा जाए। हो सकता है कि पहली बार के जो सांसद हैं उनमें से कोई महिला हो, उनको यहाँ पर जो है बना दिया जाए जो मंत्री है। हो सकता है कि जो पहली बार के जो ज्यादातर चेहरों को जगह दी गई है उनमें से किसी को यहाँ पर जगह दे दी जाए। हो सकता है कि संगठन के नेताओं को तरजीह इसमें दे दी जाए जो संगठन से खास जुड़ाव रखे हुए हैं।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं देखिए मध्य प्रदेश से जाहिर तौर पर मंत्रिमंडल में कई चेहरे जरूर शामिल हो सकते हैं, लेकिन ये दो चेहरों के अलावा चौंकाने वाले चेहरे भी हो सकते हैं, नए चेहरे भी हो सकते हैं, महिला चेहरे भी हो सकते हैं। लेकिन फिलहाल अभी यहाँ पर दो जो चेहरे हैं जो मध्य प्रदेश के वरिष्ठ नेताओं में से हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया और शिवराज सिंह चौहान, इनका लगभग शपथ लेना तय माना जा रहा है। जी।
तो चलिए नजरें बना रखिएगा अमृतांशी, आगे भी आपसे। तो चलिए अमृतांशी, आप बने रहिए हमारे साथ, दोबारा आपके पास लौटेंगे। जुल्फिकार हमारे साथ जुड़ गए, उनका रुख कर लेते हैं। जुल्फिकार, देखिए मध्य प्रदेश की बात की जाए तो दो नाम सामने निकल कर आ रहे हैं जिनका लगभग मंत्री बनना तय बताया जा रहा है। छत्तीसगढ़ की बात की जाए तो छत्तीसगढ़ से कितने नाम हैं जो मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं?
जुल्फिकार, तो चलिए दोबारा से जुल्फिकार का रुख हम करेंगे, एक बार फिर से अमृतांशी का रुख कर लेते हैं। अमृतांशी, देखिए देखने वाली बात यह भी होगा होगी कि जो पहली बार सांसद बने हैं क्या उनको मौका यहाँ पर दिया जाएगा?
और हो सकता है कि बीजेपी युवा ब्रिगेड को या फिर नए चेहरों को अपनी टीम में शामिल करना चाहे, क्योंकि पिछले समय हमने देखा है कि बीजेपी ने ये काम किया है कि जो नए चेहरे हैं, जो नए हम कह सकते हैं कि लोग हैं, उनको मौका दिया जाए। और बीजेपी ने अपनी ये तकनीक जो है वो राज्यों में भी अपनाते हुए कहीं ना कहीं बतौर जो है वो मुख्यमंत्री पद के लिए भी अपनाई है। तो हम बिल्कुल ये मान सकते हैं कि बीजेपी कहीं ना कहीं ऐसे चेहरों को जो है वो तरजीह देती हुई नजर आएगी। हो सकता है मध्य प्रदेश से खासतौर से जो कि नए चेहरे हों, क्योंकि मध्य प्रदेश ने बीजेपी को एक बड़ी जो है वो लीड जरूर दी है।
हम्म
उनतीस की उनतीस सीटें यहाँ पर पूरी बीजेपी को मध्य प्रदेश की ओर से मिली है, जो कि कहीं ना कहीं बीजेपी के ओवरऑल मैंडेट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मध्य प्रदेश के योगदान को कहीं से कहीं तक जो है हम कह सकते हैं कि अनदेखा नहीं किया जा सकता। यही वजह रह सकती है कि बीजेपी जो है इस बार दो वरिष्ठ चेहरा, चेहरों के साथ जो है कोई नए चेहरे भी ला सकती है। हो सकता है संगठन से जुड़े हुए कोई चेहरे हों, क्योंकि कई और भी नाम चर्चाओं में थे, तो कहीं ना कहीं इनको लेकर जो है चर्चा की जा सकती है। जी
तो चलिए, जैसा कि अमृतांशी बता रही हैं कि पहली बार जो बने हैं सांसद उनको भी शायद मौका यहाँ पर मिल सकता है। युवा ब्रिगेड की बात की जाए तो उनको यहाँ पर शामिल किया जा सकता है। अमृतांशी, एक सवाल और मेरा था, जैसे कि हम उत्तर प्रदेश के नतीजों की अगर बात करें तो जो रिपीटेड चेहरे थे कहीं ना कहीं उससे देखिए लोगों को नाराजगी थी और उसका असर भी नतीजों में साफ तौर पर देखने को मिला। अगर इस केंद्रीय मंत्रिमंडल की बात की जाए तो क्या लग रहा है कि यहाँ पर भी चेहरों को रिपीट किया जाएगा या फिर इससे बचा जाएगा?
तो देखिए, जरूरी ये भी है कि राजनाथ सिंह जैसे उत्तर प्रदेश से आते हैं, वो वरिष्ठ नेता है, वो कद्दावर नेता है, तो जाहिर तौर पर माना जा रहा है कि राजनाथ सिंह का नाम लगभग यहाँ पर तय है, क्योंकि सबसे सीनियर नेताओं में से एक माने जाते हैं, सबसे वरिष्ठ अनुभव, अनुभवी नेताओं में से एक माने जाते हैं। हो सकता है जिस हिसाब से जो सीट्स अलग-अलग प्रदेशों में आई हैं उसी हिसाब से जो है विभागों का, पदों का बंटवारा भी किया जाए। जनता जिसको चाहेगी, जो संगठन।
चलिए अमृतांशी, इसी पर मैं दोबारा आपसे चर्चा करूंगी। फिलहाल आपको यहाँ पर रुकना चाहूंगी, जुल्फिकार का जल्दी से रुक कर लेते हैं। जुल्फिकार, देखिए मध्य प्रदेश को लेकर हम चर्चा कर रहे थे, दो नामों की बात की जाए जो आगे चल रहे हैं और सूत्रों से खबर भी मिल रही है कि शिवराज सिंह चौहान और ज्योतिरादित्य सिंधिया को फोन कॉल आ चुका है। छत्तीसगढ़ की बात की जाए तो यहाँ पर क्या जानकारी आपके पास कि किन किन को फोन कॉल्स आ चुके हैं?
छत्तीसगढ़ की अगर बात की जाए तो जब से छत्तीसगढ़ में ये रिजल्ट आए कि छत्तीसगढ़ में 10 सांसद छत्तीसगढ़ ने दिए हैं भारतीय जनता पार्टी को, तो उसके बाद से चर्चा होने लगी कि छत्तीसगढ़ के तीन सांसदों के नामों पर चर्चा है। जो रायपुर से कद्दावर भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, बृजमोहन अग्रवाल आठ बार के विधायक रहे हैं और अभी विष्णुदेव साय सरकार में मंत्री हैं, तो उनके जीतने के बाद ये कयास लगने लगी कि उन्हें केंद्रीय कैबिनेट में जगह मिल सकती है। इसके साथ ही दूसरा जो बड़ा नाम है वो विजय बघेल का है, वो दुर्ग से आते हैं। दुर्ग लोकसभा सीट से छत्तीसगढ़ की दूसरी सबसे बड़ी मार्जिन से वो जीते हैं। हालांकि इसके पहले बृजमोहन अग्रवाल सबसे बड़े मार्जिन से छत्तीसगढ़ में जीते हैं, तो उनके नाम पर भी चर्चा है क्योंकि वो ओबीसी वर्ग से आते हैं और उन्होंने देखा जाए तो विधानसभा चुनाव भी भूपेश बघेल के खिलाफ लड़ा था, उन्हें वहां पे घेरा था और एक मुखर चेहरा है छत्तीसगढ़ से ओबीसी वर्ग के। और इससे तीसरे नाम की जो चर्चा है वो संतोष पांडे की। संतोष पांडे राजनांदगांव से दोबारा लोकसभा सांसद चुने गए हैं और इसके पहले जो अगर उनकी छवि की बात करें तो एक छत्तीसगढ़ में सांसद के तौर पे एक हिंदुत्व का बड़ा चेहरा आरएसएस बैकग्राउंड से आते हैं और उनके ये कहते हैं कि केंद्रीय नेतृत्व से काफी करीबी हैं। तो ये तीन बड़े नाम हैं छत्तीसगढ़ में जिनको लेकर कयास लगाए जा रहे हैं कि इनको केंद्रीय कैबिनेट में शामिल किया जा सकता है। लेकिन दूसरी तरफ यह है कि अभी तक जो छत्तीसगढ़ में जो जानकारियां हैं कि किसी को भी फोन नहीं आया है, क्योंकि देखें जब से राज्य बना है तो छत्तीसगढ़ से कैबिनेट मिनिस्टर जो छत्तीसगढ़ से हैं वो नहीं बने। राज्य मंत्री का दर्जा जो मंत्रियों को दिया गया है, चाहे इसके पहले विष्णुदेव साय रहे हों या उसके पहले उसके बाद रेणुका सिंह सरगुजा से सांसद रही हों, तो उन्हें modi cabinet में जगह मिली थी। लेकिन अब इस बार जो है तीन नामों में से किसी एक नाम की चर्चा हो रही है, किसी एक को फोन आ सकता है और तीनों इंतजार कर रहे हैं। वो सभी जो सांसद है वो दिल्ली में बैठे हुए हैं, इंतजार कर रहे हैं कि उनको फोन आए और वो modi cabinet में शामिल हों। जी
जुल्फिकार, यहाँ पर बृजमोहन अग्रवाल को लेकर मैं अलग से चर्चा करना चाहूंगी, क्योंकि देखिए तीन नाम जो आप बता रहे हैं कि इस वक्त चर्चा में, लेकिन बृजमोहन अग्रवाल की बात की जाए तो उनकी लोकप्रियता भी है और विधानसभा और अभी लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो खासतौर पर हमने देखा कि बड़ी मार्जिन से वो जीते भी है।
बिल्कुल, बृजमोहन की अग्रवाल की बात की जाए तो वो एक कद्दावर नेता है, या ये कहें कि जब से छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी को खड़ा करने में शुरुआत से अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़कर और लगातार 40 साल की उनकी राजनीति हो चुकी है, छात्र राजनीति नीति से उन्होंने अपने जीवन की शुरुआत की और आठ बार विधायक रहना भी एक छोटी बात नहीं है। तो इससे ये समझा जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी में अगर कोई जननेता के तौर पर उभरा है तो वो बृजमोहन अग्रवाल है कि आठ बार से लगातार विधायक बने। और इस बार पार्टी ने उन्हें रायपुर लोकसभा सीट से टिकट दी, तो लोकसभा सीट से टिकट दी तो उसमें ये कि अब तक के सबसे बड़े मार्जिन से छत्तीसगढ़ में वो जीते हैं। इसके पहले विधानसभा जब चुनाव हुए थे रायपुर दक्षिण से भी उनकी सबसे बड़ी लीड से जीत दर्ज की थी और अब लोकसभा में भी उन्होंने सबसे बड़ी जीत से जीत दर्ज की है।
जी
तो ऐसे में उनके नाम की काफ़ी संभावनाएं बताई जा रही हैं कि मोदी कैबिनेट में छत्तीसगढ़ से उन्हें प्रतिनिधित्व मिल सकता है, लेकिन राजनीतिक तौर से कुछ और भी कारण हो सकते हैं। लेकिन तीन नामों पर छत्तीसगढ़ में चर्चा हो रही है, जिनमें से किसी एक को कैबिनेट में जगह मिल सकती है।
बिल्कुल।
और ये भी एक बात को भी चर्चा है कि हो सकता है कि अभी जो शपथ ग्रहण है उसमें छत्तीसगढ़ को प्रतिनिधित्व ना मिले और आगे जब एक्सपेंशन होगा मोदी कैबिनेट का तो उसमें छत्तीसगढ़ से किसी को जगह मिले।
हम्म।
तो इन दोनों बातों पे छत्तीसगढ़ की राजनीति में चर्चा हो रही है, लेकिन लोगों को उम्मीद है और जो सांसद हैं उन्हें उम्मीद है। सभी छत्तीसगढ़ के दस सांसद दिल्ली में हैं, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और मंत्री और विधायक भारतीय जनता पार्टी के बड़ी संख्या में दिल्ली में तीन दिन से हैं और आज मोदी कैबिनेट के जो शपथ ग्रहण समारोह में ये तमाम लोग शामिल होंगे।
हम्म।
जी।
बिल्कुल जुल्फिकार, शपथ ग्रहण समारोह की बात की जाए तो जैसे जैसे समय नजदीक आता जा रहा है, अब इसको लेकर चर्चा भी बहुत ज्यादा तेज हो गई है कि आखिर मंत्रिमंडल में कौन-कौन शामिल हो सकता है, किस किस को फोन कॉल्स आए हैं और कौन आज शाम को शपथ ले सकता है। आप दोनों ही नजरें बनाए रखिएगा, आगे भी हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल आप दोनों का ही बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।